के होता है कि सफ़ल होना तो बहुत चोटी बात है कि डॉक्टर मेडिकर हमारी सम्मिधान सभा के वो मेंबर थे जो सबसे ज़ादा पढ़े लिखे थे एक ऐसा व्यक्ति जिसमें पीएचडी भी टीन कर रखी हो और चोथी बात में दोर उनको मिल गई हो पूरी सम्मिधान सभा में हमें इतना वेल रेट इतना पढ़ादीखा व्यक्ति नदर नहीं आता है लोग कहते हैं कि सम्मिधान सभा में हमकी भौमिका बहुत चोटी सी थी अगलनिय थी क्योंकि वो उन्हेंने सम्मिधान लिखा हाँ कि प्राजू Σमीति ने कुल सात मेंब्र से जिन में से एक ने जोइन ही नी किया एक बीमार पड़ गए दो दिली के बाहर थे एक नचीव बाहर चले गए एक ड spin शीफ़े जो दिया दूसरे मैंबर कू लेक आried अर कहने को सात वेंमर से लेकिन दरवसין कवल एक दिट्टी के हाथ में ड्राफ्टिंग की सारी जिम्मेदारी आई और ये कफे प्रीडी कृष्ण मचारी ने समिज्ञान सर्वा की भीतर दिया और इसलिए हमें इस बात के समान करना चाहिए लेकिन आपने से धिकांज बच्चे जिस समाजिक परिवेश्टे है मैं संयोग से समाज के उस परिवेश्टे हूँ जिसमें समाजिक की शंवता को झालने है मेरा जन एक ऐसे परिवार में हुआ जो निम्न जाती का नहीं है तो मैं सवर्ण समाद से हूँ हुता है जाती है भेरभाव ज्हेलन नहीं पड़ता है मैं बहुत गरीब ही डिर आना पिता मेरे माता ठ्यापत थे तो बेतन्ता की था उनका है ओर एक्यूचों कि सवानिय्थ और मेरा मानना है कि इस गलत फैमी से हमारे समाज को बचना चाहिए डॉक्टर अम्बेडकर हमारे देश के आज तक के सबसे महाननेता होना से एक है और उनकी महानता को में शिपार करना चाहिए धूप बहुत ज्यादा है आपकी उम्र भी बहुत कम है इसलिए मैं गहरी बातों मैं नहीं जाओंगा डॉक्टर अम्बेडकर को लेकर कुछ बहुत गहरे विवाद गहरे समबाद हो सकते हैं उनका गांदीजी से क्या रिष्टा था अजादी के अंदोलन से उनका क्या रिष्टा था मार्क्सवाद से क्या रिष्टा था बहुत धर्म से उनका क्या रिष्टा था यह सर्व ऐसे विवाद प्रश्न हैं जिन पर हम कई घंटे गहरी बात कर सकते हैं लेकिन क्योंकि आप अभी स्कूल वाले बच्चे हैं ज्यादा तर आपके लिए इन विवादों में अभी उव्रजना ठीक नहीं है आपके लिए जो ज्यादा महत्पून है मैं उस बात पर आता हूँ मैंने पिशले एक साल में जो यात्रा है कि उसमें एक यात्रा कॉलंबिया विश्यविद्याल है नियॉयोर्क के की और वहां जाते ही मैंने अपने दोस्तों से पूछा कि भई यहां डॉक्टर मेड़कर पढ़ते थे कोई ऐसा मेमोरियर उनका है क्या तो वह मुझे एक लाइ हुई है और साथ में काफी उनके बारे में लिखा हुआ है और मुझे बहुत अच्छा लगा ड़ी कोलंबिया विश्यविद्याल है आज भी यह मानता है कि डॉक्टर अंबेटकर उनके आज तक के सबसे शांदार विद्यार्थ्यू में सहीव थी उसी के कुछ दिन बाद म में लंदन में था तो लंदन स्कूल ओफ एक्क्नॉमिक्स वहां से पास ही था कई दो-तीन किलोमेटर दूर था संडे का दिन था तो भूंते भूंते वहां चला गया बंद था वो तो मैंने वहां उनके जो स्टाफ फ्रेमर से रिक्वेस्ट कि कि क्या मैं अंदर केवल घू भूं सकता हूं थोड़ा सा तो वो लेहां घूम लीजे और जब मैं घूमने गया तो मैं में देखा कि बिल्डिंग में अंदर घूसने से पहले ही बाहर उनों ने एक ही प्रतिमा लगाई है और वो डॉक्टरर मेंटर की ही प्रतिमा है तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस भरतिय सबूत की ख्याती दुनिया में इतनी ज़्यादा है अमेरिका में लंदन में जहां वो पड़े वहां के इंसिक्यूशन से मानते हैं कि हमारे मानतम मिद्यारच्च में से एक बोत है तो ऐसा क्यों है कि हमारे समाज में उनकों लेकर आज मुझे बुलाया गया है यह कहें कि बच्चों को पेड़ना देनी है पर दरसल मेरे लिए तो खुद यह पेड़ना का समय है कि मैं एक ऐसी जगा हूं जहां मैं बहुत संख्षेप में आपको यह बताना चाहरा हूँ क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे जिस समाज में पैदा हुए होंगे आपकी पर सितिया कुछ-कुछ वैसी होंगी जैसे अमेड़कर जी की थी हलांकि वैसी नहीं होंगी और क्यों नहीं होंगी क्योंकि अमेड़कर जी हो गए आपसे पहले इसलिए आपके सितिया वैसी नहीं अगर अगर वो ना होते तो सि तो मैं आपको थोड़ा से बताना चाहरा हूँ कि आप किस भारत की यहतिहासिक सामाजिक परंपरा में स्थित हैं और आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है मैं ये भी समझाना चाहरा हूँ कि जो सदस्य आप में से या समाज के जो सुनेंगे इस वक्तर देखो जो समाज के उस तमके से नहीं भी हैं जो समाज के संपन वर्ग से हैं उनको भी समझने की जरूत है जो हम थोड़ा सा समझेंगे क्या है वो हमें किसी व्यक्ति की महनता समझने के लिए पहले ये देखना चाहिए कि उसकी प्रेरना बिंदू क्या थी आपको मैं पेरित करूँ इससे बहतर है कि मैं आपको वही बताओं डॉक्टर अम्बेडगर के बारे में जिससे मुझे प्रेणा मिलती है शायद आपको भी किसी से प्रेणा मिल दो और मैं इस पश्ट कर दूँ मैं किसी विचारधारा किसी मान्यता किसी वाद का अंधसमर्थट नहीं हूँ मैं ना गांधिवादी हूँ ना मार्क्स वादी हूँ ना अम्बेडगर वादी हूँ मैं सभी महन व्यक्तियों को पढ़ता हूँ दूब के पढ़ता हूँ अब मेड़करजी जितना पढ़ते थे उतना नहीं पढ़ पाता हूं लेकिन तब भी काफी पढ़ता हूं उनके बारे में तो एक ऐसी बात मैंने सुनी आप बार बार ताली मत बजाईए उससे रिदम तूटे की ताली एक बार बजा दीजिए का बात में अभी सुन लेजिए मैं कल जब इन दौर आ रहा था फ्लाइट में था तो मैंने कुछ वीडियो जाउनलोड किये हुए थे मेड़करजी के बारे में यह सोच कि कुछ नया पढ़ने को मिले कुछ नया सुनने को मिले तो मुझे भी तो प्रेना मिले तो एक जिक्र मैंने सुना आपनो दूप से परशान तो नहीं हो रहे जादा वैसे भी धूप मेरी तरफ ज्यादा है आपकी तरफ तो कम है तो अगर मैं बोल सकता हूं तो आप सुन भी सकते हैं और आप बैठे हैं मैं खड़ा हूं तो आपको तो ज्यादा है तो मैंने कहले बड़ा अच्छा जिक्र सुना तो वह जि कि मैं 1936 में एक बार डॉक्तर अमेड़कर की घर गया और मैं दंग रहे गया उनकी लाइब्यरी में किताबे बिनने लगा तो उसके बाद पता लगा कि उनके पास उस समय आठ हजार किताबे थी तालीम नहीं नहीं सुन मैं कि मैं आठ हजार किताबे थी और जिस दिन डॉक चपन में 6 दिसंबर को बित्य हुई मैं जिस सीच से सबसे ज्यादा उनका प्रशंसक हूँ उस दिन उनके पास 35,000 किताबे थी मैंने अरस्तु के बारे में सुना है जो ग्रीक फिलोसफिय का सबसे महान चिंता किया सबसे महान चिंता को में सेहिख हुआ उसने अपने जीव वो 21 किताबों में आता है और जब मैं उसको उठा के पांट साथ दिन पहले जब पता लगा यहान है तो मुझे लगा मैं एक बार रेफ्रेंस के तोर पर फिर से देखनू है इतना मोटा बंडल है उन किताबों का जो डॉक्टर अम्बेड कर ने केवल अपने 65 साल की जीवन में लिए हैं उनको समय कम मिला यह इश्वर यह नियती की क्रूरता है कि उनको समय कम मिला अगर उनको दस मेना साल और मिल जाते तो निस संदे हमारा देश जैसा है उससे बहुत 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 होता लेकिन नियती का मामला है मैं देखता हूं कि हमारे समाज में बहुत लोग उनका विरोज करते हैं, उनको लगता है कि ये दलिता बनेता है, ये हिंदु धर्म के बहुत खिलाफ था, ये बहुत नाराज रहता था, लेकिन उन्होंने उन पर सितियों को उस बैग्राउंड को देखा नहीं, जो आज मैं आप से डिस्स करूँगा, आपने सुना होगा जर साल पहले बुद्ध ना होते हैं, तो दरसल हम वहां नहीं होते हैं जहां जब बैठे हैं, क्या उन्होंने क्या जहला बेट कर दीने, क्योंकि आप बच्चे हैं इसले मैं वही सी चीजिए बताऊंगा जो आपको थोड़ा सुनके समझ में आएंगी और प्रेना मिलेगी मुझे बताया कि आइसी घर में उनका जैन्म हुआ, आप लोग कितने सवागेश अलिए हैं कि आप यहां आते हैं, मैं तो पहली बर जीवर में आया हूँ, कुछ दिन पहले इंदौर पहली बर में आया था, एक साल पहले मुझे यह नहीं पिता था कि इतना पास में वो सूबेदार के बेटे थे, इसी सेना में काम करने वाले, मुझे आज पता लगा कि M-H-O-W क्यों कहते हैं, मिलिटी हैट को अड्रस ओफ वार उसका नाम था, मैं परशान था कि महु के स्पेलिंग M-A-H-U क्यों नहीं है, M-H-O-W क्यों है, तो आज पता लगा नहीं वो एक एक्रोनिम है, उसके फिल-फॉर्मेक है, वो जिस समाज में थे, उस समाज के बच्चे स्कूल में नहीं पढ़ते थे, उनको पढ़ने के रुमत ही नहीं थे, पर क्योंकि वो सूबेदार के बेटे थे, और सूबेदार एक कमिशन पद होता है से नामे, बड़ा पद होता है तो, इतना हो गया कि उनको स्कूल जाने का मौकर मिल गया है, पर उनकी मा को, आधरणी अभीमा भाई जी को अच्छे से पता था, कि जब बच्चा स्कूल जाएगा तो इससम बहुत बुरा बरताव होगा, जिसको आपकी भाशा में बुलिंग कहते हैं, आशकल के बच्चो बच्च बनेंगे, आप भी इस दर्द से गुजड़ेंगे, ऐसे कई बच्चे होतें, कोई फीजिकली उतना ठीक नहीं है, कोई मेंटली उतना ठीक नही है, जब वो स्कूल जाते हैं, एक तो पहले वो पेडिश हैं, उसके बाद स्कूल के बाधी बच्चों का मजाँग ब जगड़ना मत विद्जोह करें के छोड़ मत देना क्योंकि पढ़ाई करोगे वो अकेला रास्ता है कि कुछ बड़ा कर पाऊगे जीवन में वरना कोई दूसा रास्ता नहीं इस बात को उस छोटे से बच्चे बढ़न में बिठा लिया फूस्कूल गया उस कूल में पहली बार कोई ऐसा बच्चा आए था जो समाज के अच्हूत कहे जाने वले समधाय का हिस्ता था जो बागी बच्चे थे बुरे नहीं थे पर वो भी अपनी घर से सीख रहे थे अपने समाज से सीख रहे थे उनको ये पता था कि ऐसे बच्चों के साथ नहीं बैठना है, दूर रहना है तो जवस्ता होई कि वो स्कूल में क्लास के सबसे अंत में जहां सारे बच्चों के जूते चपल रखे हैं उसके पडोस में एक दरी छोटी सी बचा के बैठेंगे और दरी भी खुद लेके आएंगे ताकि स्कूल में कोई और व्यक्ति अपवेत्र ना हो अब सोचके देखिए, इमेजिन कीजिए उस बच्चे की हालत कि एक बच्चा है अपनी घर से दरी लेके आता है क्लास के अंत में, जहां जूते चपल रहें उसके पास में बेचाता है, बैठता है बाद में लेके जाता है उसके साथ कोई खाना भी नहीं खाता है तो वो दिवार की तरफ छेहरा कड़के अपना भोजन करता है जो घर से लेके आया था उसको पानी पीने के अरुमती नहीं है आपने यह समनी छेला होगा उस बच्चे का सोची है याद से केवल और केवल 110 साल पहली की बात में का बहुत पुरानी बात नहीं है 115 साल पहली की बात उस बच्चे को पानी पीना है स्कूल में पानी की एकी विवस्ता है कि जो पानी का नल है या घड़ा है उसे वो नहीं छू सकता तो एक चपरासी है जो उसको दूर से पानी देगा तो वो पिएगा वो घड़ा नहीं छू सकता है और ये बत कोई और नहीं कहा है डॉक्टर अंबेडकर ने खुद अपनी आ उसमें केवल छए अध्याए हैं जिनमें से चार अध्यायव में उन्होंने अपने अनभाव बताए हैं और दोने बातियों के अनभाव बताए हैं और जो पहले अनभाव है वह वह यहीए आपकी उम्र से बहुत पहले अंबेड़करजी बहुत सीरियस हो गये थे इसलिए वह अंबेड़करजी है तो अब तो सीरियस होई जाना चाहिए और जिस व्यक्षी की बात चल रही है उसका कितना एहसान है हम पे आपके समास में विश्रे श्लूप से यह भी समझना चाहिए जिस दिन चपरासी नहीं आएगा उस दिन पाने नहीं पी सकते हैं उन्होंने एक वाक्य लिखा अपनी आत्मका धर में नो पी और नो वाटर उस समय ऐसी बोत्रे नहीं होती थी जो भी आपको बढ़ रही थी जिन बोत्रों के लिए आप हाहकार मचा रहे थे उस जमाने मे पी और नहीं आता था तो पारी नहीं मिलता था उनके नंबर बहुत अच्छा है एक लास में व्यवस्था थी कि जिसके नंबर जितने अच्छे होंगे वो उतना आगे बैठेगा पर उनको यह आप्शन नहीं था कि वह आगे बैठ सके उन्हें पीछे ही बैठना था यह उस बच्छे को भीम राव को एक छोटी से पुस्तक भेंट की जो बुद्ध की जीवने जी और कहा कि इसको बढ़ो हम मिठकर कहते हैं कि उस पुस्तक को और मैं अपने अध्यापक केलुसकर जी को जिन्दगी भर नहीं भूल पाया वही केलुसकर जी बाद में उनको बढ़ोगा के महराज सियाजी राओ गायक वार से मिलवाने ले गए वजीफा दिलवाया